देश में क्रिकेट के चाहने वालों की कमी नहीं है। क्रिकेट के मैदान पर खिलाड़ी चोश के साथ खेलते नगर आते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि भला मैचों के schedule में हमीशा busy रहने वाले भारतिय क्रिकीटर्स के पास भला restaurant क्यासे हो सकता है? क्या उनको ये restaurant बाहर की कोई company आफर करती हैं या फर इनका ये अलग कोई business है? लेकिन अगर इनका ये कोई अलग से बिजनिस है तो यहाँ इतना समय कहां से ये निकाल पाते हैं। हलाकि इस लिस्ट में बड़े बड़े क्रुकेटर्स का नाम भी है जिसमें विराट कोहिली, कफल देव, सचिन तेंदूलकर जैसे काई दग्गस कलाडी शामिर। जन्होंने ग्राउंड में अपने बहतुरीन पफॉर्मेंस से सब को पीछे तो खेर दिया, उसके साथ साथ काफी रेश्टोरेंट्स वालों का पत्ता भी साफ कर दिया। ऐसे क्रिकेटरों को जो खेल के मैदान के साथ साथ हमारे और आपके स्वाथ के जायके को बढ़ाने में भी अच्छा पफॉर्मेंस दे रहे हैं। विराट कोईली इस लिस्ट में पहले नमबर पर हैं भारती एक रुकेट टीम के पुर्मकपतान विराट कोईली ने कई साल पहले वन एट कौम्यून नाम से रेश्ट्रो बार से हॉस्पिटालिटी इंडस्ट्री में खदम रखा था। वहीं अब तक विराट इस फूर्ट चेन की पांच ब्रांच खुल चुके हैं और जल्दी मुंबई में छटी ब्रांच खुलने वाली है। हलाकि आपको बता दे कि विराट कोईली का रेश्टोरेंट नूवी एया अपने स्वाद और ग्लोबल मेन्यू के लिए जाना जाता है। तगाल, फ्रांस, जापान और रस्यन पूर्ट की भी एक लिस्ट मिलेगी। यहां शीसे की किचन बनाए गई है, साथी सफेद और गोल्ड कलर में इसे सजाए गया है। लेकिन दोस्तो, आप सोच रहे होंगे कि इतनी अच्छी खासी कमाई होने के बाद इन्हे रेश्टोरेंट ही क्यों खोलना हैं तो आपको बता दें कि अपने कारियर पर फोकस करने के साथ साथ रेश्टोरेंट एका ऐसा बिजन्स है जिसीं आप काम समय में अच्छी कमाई कर सकते हैं। सन 2002 में उन्होंने अपने रेश्टोरेंट को मुंबाई में खोला था। जेकिनस काम में उन्होंने सफलता हासल नहीं की और अपना रेस्टोरेंट मुंबाई में खोलने के बाद नामी होटल विवसाई संजयनारंग के साथ मिलकर मुंबाई में एक रेसटोरेंट कोला था जिसके एक ब्रांच बेंगलूरू में भी खोली गई थी लेकिन यह सफल न इन्हों ने रेस्टोरेंट में भी अपनी किस्मत आजमाई दरसल रविंद्र जड़ेजा के रेस्टोरेंट का नाम जड़ूज फूड फिल्ड है। और राज़कूट में खुले इस रेस्टोरेंट में विलीशी खाना भी मिलता है हाला कि उनके लिए इनका एक बैड लग रहा क्योंकि इनका ये रेस्टोरेंट अब बंदो चुका है जाहिर खान। इन्डिन क्रिकेटर जाहिर खान ने 2005 में एक डाइन फाइन के नाम से रेस्टोरेंट कुला था। पुडे में खुला जाहिर का रेस्टोरेंट यहां के बड़े लाउंज में विगिना जाता है और यहां सेलिबिटीज का आना जाना लगा रहता है अलाकि कुर्केट से सन्यास देने के बाद इन्होंने रेस्टोरेंट में अपना काफी जादा समय दिया है कपल देव भारत को पहला बेशुक्त दिलाने वाले कपल देव ने चंडिगड के साथ भारत के कई अन्य शेहरों में कपल्स 11 के नाम से अपने रेस्टोरेंट स्कूल रखे हैं कपल 11 में आप लजीज खाने का लगत उठा सकते हैं कपल देव ने साल 2008 में पहला ना में अप आपको हम बता चुके हैं कि रेस्टोरेंट एक ऐसा ऑप्चन है भारत में जो लग्जरियस लाइफ को दर्शाता है और इस लग्जरियस लाइफ के साथ इन्हें अच्छी इंकम भी होती है सौरफ गांगली वी सी सी आई के अद्धश और भारती टीम के पर दिग्गस क्रि गिटर की तरह अपना रेस्टोरेंट खोला है सौरफ गांगली ने साल 2004 में अपने होम टाउन कुनखता में सौरफ दफूड पूड पबिलियन नाम का रेस्टोरेंट खोला था कुछ साल तो यह रेस्टोरेंट सही चला लेकिन बाद में गांगली को नुक्सान होने लगा जिसके वज़े से इसे साल 2011 में बंद कर दिया गया जिसको लेकर उनके भाई देवाशीस ने बताया कि मैं और सौरफ अधिक व्यास्त होने की वज़े से इस पर ध्यान नहीं दे पा रहे थे इसी कारण हमने इसे बंद कर देने का पैसला किया बले ही यह बिजनिस पिल्ड म ज्यादा नाम नहीं कमा पाए लेकिन प्रके जगत में उनका नाम आज भी चलता है। पुर्व भारते क्रुकेटर सुरेश और रहना अपने दौर के सबसे बिस्पोटक बल्लेबाजों में सेख रहे हैं। पुर्व भारते के सबसे बिस्पोटक बल्लेबाजों में सेख रहे हैं। अच्छे खासे कमाई कर रहे हैं क्योंकि यह एक लगजरी लाइफ को दर्शाता है। तो दोस्तों देखा आपने कस तरह से क्रुकेटर्स की दुनिया में नाम कमाने वाली एक क्रुकेटर बिजनिस की दुनिया में भी नाम कमा चुके हैं। अगर हाँ तो अपने फेबरेट क्रुकेटर के रेश्टोरेंट में खाना तो बनता है क्यों सही गाना। तो इस जी बात पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बलकल भी ना भूलें।